राइट ए लेटर टु यूर फ्रेंट एबाउड गुड डिट यू डिट रिसेंटली। संप्रती करेचो एमोन एक्टी भालो काच संपरके तुमार बंधुके एक्टी चिठी लेखो। दिघा पुर्भोमेननिपूर 5-7-2023 दियार दिपक, I have not received your letter for a long time. प्रियो दिपक, दिर्गो समय धरे आमी तमार कनो चीठी पाइनी। फोप यू आलार फाइन, आसागोरी तमरा सकले भालवा छो। I wanted to share a touching incident that occurred recently। संप्रती घोटे जवाक्टी मर्मान्ती घोटना आमी शेयर कोत्ते चाई। लास्ट संडे आई वाच रिटार्निंग बाई बास, गतरोभी बार आमी बासे कुरे फिच्छिलाम। दो दा बास वाच क्राउडेट, लाकिली आई गोटे सीट, फिच वाच दा अनली भैकांट सीट। जोदियो बास्टा भीर छिलो, सोभाग्व वसतो आमी आक्टी आसन पेलाम, जेटा छिलो, एगमात्र आसन। No one sought humanity enough to give him a seat, क्योवी तके आक्टी आसन दिते जथेस्ट मानोबता दाखालो ना। Without a second thought, I offered him my seat, कोनो दित्यो चिन्ता छाड़ाई, आमी तके आमार आसन अफार कोलाम। He kept thanking me many times, तिनी आमाके अनेग बार धन्न बाद दिते धाक्यान। The gratitude and relief in his eyes filled me with immense joy। तार चोखे कृतक गोता एबंग सोस्ती आमाके अगात आनन दे भरिये दिलो। It reminded me of small acts of kindness, एटा आमाके दोयार छोट्टो का जिर्क था मन्ने कुरिये दाए। I cannot tell how much happy I was that day, आमी बोलते पार बोना कोतोटा खुसी आमी छिला मोई दिन। It was a humbling experience that left a lasting impression on me, एटी छिलो आक्टी नम्रो अभिगता जा आमार उपर स्थाई छापपेले छिलो। No more today, hope to see you soon, आज अन्नोय, सिग्रोई तुमास संगे दाखा हवे, with love to you and regards to your parents, तुमार बोती भालो वाशा, एबों तुमार पिता मातर कोती सधर संगे। Yours lovingly, राजीप, तुमार प्रियो राजीप, वर्थात ज्या चिठी लिख छे, तान नाम राजीव द्वा होलो। एबों बाम दिगे, दी पोकेट ठीका ना जारकाचे चिठी लेखावाई छेलो।